आज मैंने बनाया है खस्ता और टेस्टी पोटैटो फ्लावर तो चलिए बनाते हैं। पोटैटो फ्लावर बनाने के लिए हम ले लेंगे एक कप मैदा, आधा चम्मच अजवाइन जिसको क्रश कर लेंगे हाथों से, वो डाल देंगे, और दो से तीन चम्मच आप जो भी ऑयल खाते हो वो ले लेंगे, और नमक डालेंगे आधा छोटी चम्मच। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें। अब पानी के साथ इसका एक डो बना लेंगे, जैसा हम रोटियों के लिए बनाते हैं। डो हमारा लग चुका है, अब 10 मिनट के लिए इसको ढक के रख देंगे। स्टफिंग के लिए एक आलू ले लेंगे बाउल में। अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ी सी अजवाइन, स्वाद के हिसाब से लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, बिल्कुल बारीक चॉप कटा हरा धनिया। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों में लगा लिया है तेल, अब इसकी छोटी छोटी बॉल बना लेंगे। इस तरीके से छोटी छोटी बॉल बना के तैयार कर लेंगे। अब जो हमने मैदा रखा था उसमें से एक पेड़ा ले लेंगे हम। पेड़े की एक बड़ी सी रोटी बना के तैयार कर लेंगे। कोई कटोरी या गिलास लेके इसको काट लेंगे गोल गोल। इसको निकाल लेंगे। चाकू से इस पे निशान लगा लेंगे बीच की जगह छोड़ के, इस तरीके से। इस तरीके से निशान लगा लेंगे। और ये जो हमने पोटैटो की बॉल्स बनाई थी ये इसमें रख देंगे। मैदे की रोटी के चारों तरफ़ हम पानी लगा लेंगे और इसको धीरे धीरे बॉल के साथ चिपकाते जाएँगे इस तरीके से। तो ये फ्लावर बन के रेडी है। अब मैं इसी तरीके से फ्लावर बना लेती हूँ। फ्लावर बना के रेडी कर लिए हैं। अब हम इनको फ्राई कर लेंगे। अब इनको हम धीरे धीरे फ्राई कर लेंगे धीमी आंच पे। हमारे फ्लावर तो फ्राई हो गए हैं, अब मैं इनको निकाल लूँगी। फ्रेंड्स, तैयार है हमारे खस्ता और टेस्टी पोटैटो फ्लावर्स। वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना।